हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपके सामने फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं बच्चेदानी के मुंह पर होने वाले घाव के बारे में। कई बार आपके गायनिकोलॉजिस्ट आपको ये बताते होंगे कि आपके बच्चेदानी के मुंह पे कुछ छाले जैसे बन गए हैं या कुछ घाव बन गए हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको थोड़ा दिमाग में ये सवाल आता है कि आखिर ये घाव कैसे बन गए, क्यों बन गए और इनका क्या इलाज है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह कि आखिर बच्चेदानी के मुंह पे घाव बनते क्यों हैं और ये होते क्या हैं। तो जब भी बच्चेदानी से यानी कि वजाइना से आपको गंदा पानी आने लगता है या पेट के निचले हिस्से में दर्द होने लगता है तो ये हो सकता है कि बच्चेदानी के मुंह पे प्रॉब्लम हो गई हो। तो जब आप इन लक्षणों के साथ डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपका एग्जामिनेशन करते हैं और नीचे से जो एक एग्जामिनेशन होता है इसको बोलते हैं पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन, जो आपको काउच पर लिटाकर बच्चेदानी के अंदर से चेक किया जाता है। तो जब उसको अंदर से चेक किया जाएगा तो आपको बच्चेदानी के मुंह पर यानी कि cervix के ऊपर कुछ प्रकार का घाव जैसा नज़र आता है, यानी कि बच्चेदानी के ऊपर से थोड़ा छिल जाती है। इरोजन बोलते हैं हम लोग मेडिकल टर्म में, बट जनरल टर्म में इसको घाव या छाले के नाम से बोला जाता है। ये जनरली इन्फेक्शन की वजह से होता है या बार बार इंटरकोर्स की वजह से हो सकता है या टैम्पोन वगैरह यूज़ करने की वजह से हो सकता है या किसी किसी की इम्यूनिटी डाउन होती है तो कोई किसी प्रकार का बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होने के कारण ये तकलीफ़ हो सकती है। अब इसको कंफर्म करने के लिए कि इसमें और कोई बीमारी नहीं है, क्योंकि कई बार एक कैंसर जैसी बड़ी बीमारी का छोटा लक्षण हो सकता है, तो जो पैप स्मीयर टेस्ट कराया जाता है, जिसके लिए हम बार बार बोलते भी हैं कि हर तीन साल में हर लेडी का पैप स्मीयर टेस्ट होना चाहिए ताकि cervical cancer की स्क्रीनिंग हो सके, आप उसका अपने आप से बचाव कर सकें। तो यदि आपको डॉक्टर ये बोल रहे हैं कि आपके बच्चेदानी के मुंह पे घाव है या छिल गए या छाले बन गए, तो पैप स्मीयर टेस्ट ज़रूर करवा लीजिए। पैप स्मीयर टेस्ट करवाने से ये कंफर्म हो जाएगा कि उसमें कैंसर है नहीं है या कोई शुरुआती अवस्था की बीमारी तो नहीं है। अब यदि उसमें डिस्चार्ज भी है तो उसका कल्चर सेंसिटिविटी टेस्ट कराया जा सकता है, जिससे कि उसमें इन्फेक्शन के बारे में पता चलता है कि कोई कीटाणु है या नहीं है, और है तो उस पर कौन सी दवाई काम करेगी। और एक सोनोग्राफी और ज़रूर करानी चाहिए ताकि बच्चेदानी के अंदरूनी और कोई प्रॉब्लम ना हो, वो हमें सोनोग्राफी से पता चल जाता है। यानी कि अगर आपको ये बताया जा रहा है कि आपके गंदा पानी जा रहा है, आपके पेटों में दर्द हो रहा है, आपके क्रैम्प्स आ रहे हैं या और कोई तकलीफ़ हो रही है और आप डॉक्टर के पास पहुँचे और उसमें बच्चेदानी के ऊपर छाले बताए जा रहे हैं, तो आप उसमें पैप स्मीयर करवा लीजिए, एक सोनोग्राफी करा लीजिए और एक कल्चर टेस्ट करवा लीजिए। ये तीनों जांच होने से ये क्लियर हो जाता है कि इन्फेक्शन है या नहीं है, कैंसर है या नहीं है और कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। और सब कुछ सही आता है और सिर्फ इन्फेक्शन रह जाता है तो डेफिनेटली कल्चर के रिपोर्ट के हिसाब से जो मेडिसिन आती है वो एंटीबायोटिक आपको दी जाती है, जिससे कि काफ़ी हद तक इन्फेक्शन कंट्रोल हो जाता है और जनरली दोबारा जब टेस्ट कराते हैं तो ये नेगेटिव आ जाता है। दूसरा ये कि अगर ये कंसिस्टेंट प्रॉब्लम रहती है कि यानी कि आपका इन्फेक्शन नहीं आ रहा लेकिन डिस्चार्ज बना रहता है और छाले बने रहते हैं, तो कुछ प्रकार के जो जेल और कैप्सूल आते हैं जो बच्चेदानी के रास्ते में लगाए जाते हैं, जिसको कि वजाइना बोला जाता है, वजाइना के अंदर अप्लाइड किया जाता है, जिससे कि कुछ हद तक ये जो घाव है वो भर जाते हैं।
और यदि आप अपना साफ़ सफाई का पूरा ध्यान रखती हैं, कुछ खाना अच्छा खाना पीने का ध्यान रखती हैं, दही वगैरह अपने ऐड करती हैं, खूब सारा अगर आप दिन भर में पानी पी लेती हैं, हरी सब्जियां ऐड कर लेती हैं, योगा मेडिटेशन भी ऐड कर लेती हैं, तो काफ़ी हद तक इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। और इसके अलावा दही एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि दही के अंदर एक लैक्टोबैसिलस नाम का बैक्टीरिया होता है और ये लैक्टोबैसिलस वजाइना के अंदर भी पाया जाता है, जो वजाइना का अंदर का एसिडिक पीएच को मेंटेन रखता है, यानी कि अंदर के जो वजाइनल फ्लोरा है, जो नॉर्मल हेल्दी बैक्टीरिया होते हैं उनको बनाए रखता है और ये बाहर के बैक्टीरिया से लड़ने में हमारी मदद करता है। तो दही खाना एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इन्फेक्शन से बचाव के लिए और बच्चेदानी के रास्ते वजाइना की नॉर्मल बैक्टीरिया के फ्लोरा को मेंटेन रखने के लिए। तो अपने दिन के खाने में एक कटोरी दही आप ज़रूर ऐड कर लीजिए और खूब सारा पानी पीना उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना कि दही इम्पॉर्टेंट है। ये सब चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली आपको इस प्रॉब्लम से कुछ हद तक निजात मिल सकती है। और डॉक्टर की सलाह के अनुसार अगर आप दवाइयाँ लेती हैं तो डेफिनेटली आपको फ़र्क पड़ जाएगा। और फिर भी अगर दवाइयों से आपका बेनिफिट नहीं हो रहा है तो फिर उसमें जो बच्चेदानी के ऊपर सेक होता है या कुछ और प्रकार के जो प्रोसीजर्स होते हैं, स्मॉल प्रोसीजर्स होते हैं, वो करे जाते हैं, जिससे कि इसको काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। बट यदि डॉक्टर ने आपको बताया कि घाव या छाले हैं तो घबराएं नहीं, बिल्कुल भी अपना इलाज करवाइए। हर बीमारी का इलाज संभव है और ये ऐसी कोई लाइलाज बीमारी नहीं है जिसका इलाज नहीं किया जा सकता। तो आप आराम से खुशी-खुशी अपना इलाज करवाते रहिए। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिए ताकि आगे के वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।